हαलो दोस्तो, आज की वीडियों बताओंगा डिलेट फोटो वापास के से लाएं 2025 हाओ टो रिकावर डिलेटेट फोटो वीडियोस ओन आंडुओड फोटो रिकावरी के बारे में डिलेटेट फोटो वीडियोस कई वापास लाने के लिए यह आपको Gmail के official app को open करना है इसे आप Gmail के official app को open करते हो कुछ तरह interface open होयाता है Gmail app को open करने के बाद टॉप पे profile logo देखना होता है आपको profile logo पे tap करना है इसे profile logo पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको option आजगा manager google account अगर आपको multiple idea होगा तो manager google account option शो करेगा एक options हो आता है नीचीक तरफ data and privacy तो आपको data and privacy पे करना है इसे आप data and privacy पे tap करोगे यहाँ पे आपको नीचीक तरफ आ जाना है यहाँ पे आपको एक options हो जाता है download or delete your data इसके नीचीक option होता है download your data make copy of your data to back it up तो आपको इस पे tap करना है जिसे इस पर क्लिक करोगे एक new page एट हो जाएगा यहाँ पर आपको sign in करना एक लिए बोलेगा तो आपको अपना Gmail account को sign in कर लेना है यहाँ आपको next पर tap करना है यहाँ आपको next पर क्लिक करोगे यहाँ पर अपना Gmail ID का password एंटर कर लेना है तेन आपको नेक्स्ट पर टाप करना है इसे यह नेक्स पर लगस्ट क्लिक कर रहोगी साइन इन करने के बाद यहाँ पर आपको प्सन आता है Google Account, Google Tech Out Your account, your data, export a copy of content in your Google account to back it up और use it with a service outside of Google अब आपको नेक्स तरफ आ जाना है यहाँ पर प्सन आता है 65 of 67 selected तो आप क्या करना है यहाँ पर प्सन पर प्सन पर टाप करना है इसे इस पर क्लिक करोगे, delay select हो जाएगा देशलेट करने के बाद अब आपको नेक्स तरफ आ जाना है यहाँ पर आपको एक option शुकर जाता है नेक्स एक तरफ Google Photos, your photo and video from Google Photos तो आपको इस वाले option को सेट करना है सेट करनी के लिए आपको इस box पर क्लिक करना है इसे इस पर टाप कर होगे, यह सिर्ट होजएगा सेट कर देन के बाद यहाँ पर आपको option आता है Multiple format, All Photos, Album included तो आपको Multiple format वाले option पर टाप करना है इसे आप Multiple Format पर टैप करोगे यहाँ पर Option आ जाता है Google Photos Format तो यहाँ पर Option सुरता है Photos, Videos, Album, Metadata Photos, Metadata तो आपको कहा करना है OK पर क्लिक करना है इसे आप OK वाल उप्सन पर टैप करोगे इसी एक्ठ हो जाएगा Recover करने के लिए Directed Photos, Videos on Android अब आपको नीचे के तरफ आजाने एकदम नीचे यहाँ पर आपको एक Option सुरता है Next Step तो आपको Next Step पर टैप करना है इसे आप Next Step वाल उप्सन पर क्लिक करोगे यह सिर्ट हो जाएगा यहाँ पर Option आजाता है Choose File Type, Frequency and Destination आपको कहाँ पर चाहिए तो यहाँ पर Option तरफ डिस्नेशन Transfer to Send Download Link इस पर टैप करना है इसे इस पर क्लिक कर अगो यहाँ पर Option आता है Send Download Link विया इमेल Add to Drive Add to Dropbox Add to OneDrive Add to Box तो आपको इन में से कोई एक Option सुर्ट करना है तो यहाँ आपको में सिर्ट करना है Send Download Link या इमेल हमारे मेल पर आ जाएगा Link देन आपको करना है यहाँ पर पास तरफ फ्रिक्वेंसी Export Once One Export Export Every Two Month और One Year Six Export तो यहाँ पर आपको Six Export सिर्ट करना है सिर्ट करने क्लिए आपको इस पर टैप करना है यहाँ पर क्लिकर होगे सिर्ट हो जाएगा Six Export देन आपको सामने उप्शन था File Type and Size तो आपको इसको Zip ही रखना है यहाँ तो आप इसको Change कर सकते हो तो यहाँ आपको इसको Zip रख लिया हो देन आपको सामने उप्शन था File Size कितना File Size चाहिए तो आप यहाँ से Set कर सकते हो 2GB यहाँ पर Set होगा तो आप इसको Tap करना है इससे पर क्लिकर होगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारा Option आजएगा तो आपको इन में से कोई एक Option सिर्ट करना है जितना Size सिर्ट करोगे उतना टाइज दाइदा Time दगेगा तो यहाँ आप में 2GB रखता हूँ देन आपको सारा Option तो है Create Export तो आप इस पर Tap करना है जितना पर Tap करोगे इस से रिट हो जाएगा यहाँ पर Option आजएगा Export Progresses Export 1 of 6 will start on November 16, 2025 यहाँ पर आपको Date Show कर जाएगा ठीक है यहाँ आप से आप Cancel कर सकती है इसे आपको All Inbox पर Tap करोगे यहाँ पर आपको Mail आजाएगा कि आपका काम हो रहा है यहाँ पर आपको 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 पर आपक yes it was me no secure account तो आपको yes पर tap करना है इसे आप yes पर tap करोगे यहाँ पर option आजएगा you are all set you just confirm it was you you can manage your google data archive here तो आपको here पर tap करना है इसे आप here पर tap करोगे देन कुछ तरका page open हो जाएगा google account google take out your export you have six more schedule export तो यहाँ आप लोगते हैं हमारा यहाँ पर request जा जुका है request complete होने में थोड़ असा time लगता है तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं मैंने November 11 पर एक request किया था तो हमारा यहाँ पर download again बला option आज जुका था तो हैहाँ पर आपका download वाला option आ जएगा और यहाँ से आपणा deleted photos, videos को easily recover कर सकते हो तो आपको minimum seven days इंताजर करना है ठीक है तो आपको यहां पर Download Again बला उपशन आजएगा तो आपको Download पर टाप करना है इसे बडाउट पर टाप करोगे तो यहां पर आपका जितना भी Deleted Photos, वीडियोस आजएगा और यहां पर आपको complete बला उपशन आजएगा तो यहां से आप डाउनलोड कर सकते हो डाउनलोड करने के लिए आप डाउनलोड पर टैप करना है यहां पर डाउनलोड होने लग जाएगा यहां पर लगते हैं हमरा यहां पर डाउनलोड हो रहा है तो आप थोड़ा सा इंतिजार करना है यहां पर लोगते हैं हमरा यहां पर size भी यहां पर show कर रहा है your total request size is 845 MB download started ठीक है तो यहां पर मैं थोड़ा से इंतिजार कर लेता हूँ ओके गाइस हमरा download हो चुक है मैं यहां पर आपको open करके दिखा लेता हूँ यह रहा open पर tap करता हूँ यहां पर अप्लोड लेक्ते हूँ हम रहा हैं पर सारा deleted photos विडियो वापस आ चुक है तो हैं पर आपको मैं दिखा याता हूँ कुछ photos यहां पर लोगते हूँ मैं रहे हां पर October 2019 का यहां पर यहां पर कुछ photos यहां पर शुकर है तो आप इस दरीके से डिलिट फोटो वीडियो को आप आस ला सकते हो 2025 में सुर्व उडिविशन दिविजिक को लाइक कि जाए चन परिवेर तो प्लीज आनको सिस्क्रेब कीजिगा जहीन वंदे मातरम झाल झाल